हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आपका Chanakya Group of Economics में। दोस्तों, आज के इस डिटेल्ड वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Nobel Prize in Economics 2022। हर साल हम लोग नोबेल प्राइज के जो विनर्स होते हैं, जो उनका टॉपिक ऑफ टॉपिक रहता है या फिर जो एरिया रहता है, उसको हम लोग बेसिकली डिस्कस करते हैं। तो आज भी हम लोग डिटेल में एनालिसिस करेंगे जो नोबेल प्राइज मिला है 2022 में इकोनॉमिक्स को, किस किस टॉपिक के लिए, क्या प्रॉब्लम्स थी, क्या उनके सोल्यूशंस दिए, जिसकी वजह से, ठीक है, जो उन्होंने जो सोल्यूशन दिए उसकी वजह से उनको क्या मिला, नोबेल प्राइज मिला। एक प्रेस्टीजियस अवार्ड है, हम सभी जानते हैं इसके बारे में। सो बेसिकली यहाँ हम लोग एग्जाम ओरिएंटेड ही डिस्कस करेंगे जो एग्जाम में आता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे कि जो एरिया है वो क्या था, फिर उसके बाद देखेंगे कि उन्होंने क्या प्रॉब्लम जो थी वो उन्होंने सोल्यूशंस क्या दिए। सोल्यूशन के बाद देखेंगे कि हमारी जिंदगी में या फिर हमारी जो लाइफ में वो इंप्लीमेंट रियल में होता भी है या फिर नहीं, ठीक। तो चलिए, तो शुरू से ही हम लोग डिस्कस करते हैं, डिटेल में एनालिसिस करेंगे और हालांकि कोशिश करेंगे वीडियो थोड़ा सा जल्दी खत्म हो जाए, ठीक। सो जो न्यू BATCH है वो हमारा 15 से, मतलब परसों से शुरू हो रहा है, आप उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। अगर आप सीरियस कैंडिडेट हैं तो आपको ज्वाइन करना भी चाहिए, क्योंकि हम लोग न्यू और अपडेटेड मटेरियल के साथ फिर से, ठीक है, 15 से अपनी क्लासेस स्टार्ट करने वाले हैं। चलिए, सो सबसे पहले अगर हम बेसिक बात करें तो तीन इकोनॉमिस्ट को इस बार मिला है, ये हम सभी जानते हैं, ठीक है। तीन इकोनॉमिस्ट कौन-कौन से हैं? बेन एस बर्नानके, दूसरी बार है डगलस डब्ल्यू डायमंड और तीसरा है फिलिप एच डाइविक, ठीक। ये तीन इकोनॉमिस्ट को अभी नोबेल प्राइज मिला है और ये तीनों ही जो बिलोंग करते हैं यूएसए, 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 ठीक है। तो तीनों ही यूएसए से बिलोंग करते हैं। और जो लास्ट टाइम विनर थे, ठीक है, आपको याद होगा जो लास्ट टाइम 2021 में जो विनर थे नोबेल प्राइज, वो भी यूएसए से ही थे। तो यूएसए से बार बार ही जो नोबेल लॉरिएट्स हैं यूएसए के ही बन रहे हैं, तो कुछ तो बात है इसमें, है ना। तो मोस्ट ऑफ द स्कॉलर देखोगे ना आप, लॉरिएट जो है नोबेल प्राइज, वो यूएसए से ही बिलोंग करते हुए नजर आएंगे। चलिए, सो हमें पता है कि ये जो अवार्ड है कौन देता है, Royal Swedish Academy of Science, ठीक है। 1968 से ही इकोनॉमिक साइंस के लिए ये दिया जा रहा है। और जो स्वीडन का जो स्वीडन का सेंट्रल बैंक है वो प्रोवाइड करता है। क्या नाम है ये भी देख लीजिए, स्वीडिश रिक्स बैंक, ठीक है, प्राइस, ठीक। ये तो बेसिक है। अब आगे चलते हैं। ये बेसिक जो है ना हम लोग हर बार डिटेल में डिस्कस करते ही हैं, ठीक है। ये क्या चीज है ये वो, तो यहाँ पे हम लोग जो मेन मुद्दे की बात है उसको हम लोग डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो तीन इकोनॉमिस्ट हैं, ये आपने बैनर देखा भी होगा, आपने ये चाहे टेलीग्राम ग्रुप पे देखा होगा, चाहे ये यूट्यूब पोस्ट पे देखा होगा, इसी को हम लोग आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले चेक करते हैं कि एरिया, ठीक है, इनका क्या था, एरिया ऑफ कंसर्न क्या था, जो चिंता का विषय। हालांकि जब जहां प्रॉब्लम्स होंगी वहां सोल्यूशन होंगे, ठीक है। प्रॉब्लम के सोल्यूशन आप फाइंड आउट कर दोगे तो आपको कुछ ना कुछ अवार्ड मिलेगा। तो हालांकि अगर नोबेल प्राइज मिल जाए तो वो तो सबसे one of the best award है, ठीक। तो यहाँ पे भी जो उन्होंने मेन कंसर्न था उनका, जो मेन चिंता का क्षेत्र था, वो था आपका बैंकिंग, ठीक है। तो एक कहानी सुन लेते हैं पहले। ये जो स्टोरी है पूरी आपकी नाइनटीन थर्टीज से ही जा रही है, ग्रेट डिप्रेशन ऑफ नाइनटीन थर्टीज में, ठीक। तो 1930 में आपको पता है नाइनटीन थर्टीज में आपको एक चीज़ पता है, ग्रेट डिप्रेशन आया था। हालाँकि ग्रेट डिप्रेशन से ही ये थ्योरी, ठीक है, ये लेसन लिया उन्होंने और इसी में से जो उन्होंने जो उनके या फिर हम कहें बेस्ट प्रैक्टिसेस या फिर जो सोल्यूशंस यहीं से निकाले। अब हालाँकि ये पहली बार नहीं हुआ जो जो फाइंड आउट किया है सॉल्यूशंस 1929 के डिप्रेशन से। आपको पता है ना, आपने केन्स की थ्योरी पढ़ी होगी, ठीक है, जितने भी स्टूडेंट्स हैं उन्होंने सबने केन्स की थ्योरी पढ़ी होगी 1929 वाली, ग्रेट डिप्रेशन वाली। और 1936 की सिक्स में केन्स की एक बुक भी आई थी, the general theory of employment, interest and money. सभी को ने नाम तो सुना होगा जरूर, ठीक है, जितने भी Economics के स्टूडेंट हो। तो हालाँकि केन्स ने तो पहले ही डिस्कस कर लिया था, ये जो कॉजेस थे ना 1929 डिप्रेशन के, केन्स ने तो पहले ही बता दिया था कि जो मेन डिप्रेशन है, इसीलिए हम लोग लॉर्ड बोलते हैं ना, भगवान बोलते हैं, लॉर्ड ऑफ Economics, किसको? केन्स को, ठीक है, क्योंकि 1929 के कॉजेस जो रूट एंड कॉजेस थे पहले ही बता दिए थे कि क्या कॉज थे। तो इन्होंने माना था कि जो एग्रीगेट डिमांड है आपका, वो एग्रीगेट डिमांड बिल्कुल लो हो चुका है और एग्रीगेट डिमांड को ही बढ़ाना है ताकि इकोनॉमी आगे रिवाइव करे, बढ़ सके। तो इन्होंने देखा कि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट बिल्कुल लोवेस्ट चला गया, two percent rate of interest पे भी लोग लोन लेने के लिए तैयार नहीं है, लोग इन्वेस्ट करने के लिए तैयार नहीं है, प्रोडक्शन करने के लिए तैयार नहीं है, ठीक है। तो इकोनॉमी का साइकिल वहीं पर ठप हो गया, बंद हो गया। तो इसमें अभी सीख क्या मिली? सबसे पहले गवर्नमेंट का इन्वॉल्वमेंट जरूरी माना और गवर्नमेंट क्या करेगी, एग्रीगेट डिमांड को बढ़ाएगी। इन्होंने भी, आगे हम थ्योरी करेंगे ना, इन्होंने भी माना है कि गवर्नमेंट का इंटरवेंशन बहुत जरूरी है बैंकिंग सेक्टर में, ठीक। तो थ्योरी कहीं ना कहीं इनके रिलेट कर जाती है, केन्स की थ्योरी थी। अब कैसे, वो आपने खुद आइडिया लगाना है, जब हम आगे स्लाइड्स करेंगे तब पता लग जाएगा, ठीक। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट 2% पे भी तब क्या था, लोग लोन लेने के लिए तैयार नहीं थे, बैंकिंग सिस्टम कोलैप्स हो गया था और अनएम्प्लॉयमेंट इतना बढ़ गया था इन कंट्रीज में, ठीक है, 25 टू 30% अनएम्प्लॉयड चला गया था। यूएसए से फैला था, फिर यूएसए के बाद अदर जो इकोनॉमीज हैं, ठीक है, जर्मनी की इकोनॉमी है, इंग्लैंड की है, फिर ये भी हिट होनी शुरू हो गई थी, तो इसका एडवर्स इंपैक्ट पड़ा ग्लोबली, ठीक। तो ये तो थी 1929 का ग्रेट डिप्रेशन, जिसका हम रूट एंड कॉज पहले ही दे दिया था, किसने? लॉर्ड ने, लॉर्ड ऑफ Economics केन्स ने दे दिया था। अब नया क्या किया, ठीक है, तो यहाँ पे बेन बर्नानके जो मेन एनालिसिस इन्होंने किया 1930s का, इन्होंने ये बोला अनएम्प्लॉयमेंट तो था, चलो ठीक है, ठीक है, लोग डिमांड नहीं कर रहे थे वो भी ठीक है, लेकिन जो कोलैप्स होने का सबसे बड़ा रीजन, ठीक है, इस डिप्रेशन का सबसे बड़ा रीजन जो था वो था बैंकिंग कोलैप्स, ठीक है, जो बैंकिंग सिस्टम, फाइनेंशियल सिस्टम जो कोलैप्स हो गया था उसी के वजह से ग्रेट डिप्रेशन आया, ठीक है। तो इन्होंने इस बात पर फोकस किया, बल्कि केन्स ने ऑलरेडी फोकस किया था, एग्रीगेट डिमांड लो था इसलिए डिप्रेशन आया। अब इसके बाद इन्होंने क्या किया कि जितने भी अब जो नेक्स्ट क्राइसिस आए, आने वाले थे, ठीक है, जैसे 2007 और 2008 ग्रेट फाइनेंशियल क्राइसिस आने वाला था, ठीक है, ग्लोबली, तो यहाँ भी वो उतना इंपैक्ट नहीं कर पाया जितना इंपैक्ट यहाँ ग्रेट डिप्रेशन में किया, ठीक है। अब इसका वजह यही माना जा रहा है कि जो इन्होंने नाइनटीन एटीज में, ये जिन्हों तीन इकोनॉमिस्ट हैं, इन्होंने 1980 में बहुत गहरी अध्ययन किया। गहरा अध्ययन ये किया कि बैंकिंग सिस्टम कैसे कोलैप्स नहीं हो सकता, ठीक है। अगर कोलैप्स कर गया तो, तो ग्रेट डिप्रेशन आ जाएगा। तो मंदी तो आई, लेकिन फिर भी जो बैंकिंग सिस्टम था वो कोलैप्स नहीं किया। तो बैंकिंग सिस्टम कोलैप्स नहीं किया और जो इनकी मेथड्स थे इन्होंने उसको इम्प्लीमेंट किया और इकोनॉमी जो थी, इकोनॉमी में बैंकिंग सिस्टम वो स्टेबल रहा। उसी की वजह से इनको आज क्या मिला, Nobel Prize, ठीक है। तो ये था एक main structure. Next, so among other things he showed how banks runs were decisive factors in the crisis. अब जो बैंक रन होता है ना, बैंक रन का मतलब क्या है, जैसे अब कोई हम लोग क्या करते हैं ना, एक रूमर फैला देते हैं, अफवाह फैला देते हैं कि बैंक करप्ट होने वाला है जी, बैंक बंद होने वाला है जी, फाइनेंशियल क्राइसिस आने वाले हैं, फ्यूचर में जो करेंसी है वो नोट की उसकी वो वैल्यू नहीं रहेगी, या वो कुछ अफवाह आ जाती है जिसमें हम लोग ये सोचते हैं कि बैंक का सारा पैसा निकाल लें। तो अगर बैंक रन वाली सिचुएशन आए तो उसमें भी बैंक संकट आ जाएँगे, बैंक रन संकट, ठीक। तो उसमें भी ये इकोनॉमिक क्राइसिस हो जाएँगी और वो लॉन्ग समय तक जो है चलेंगी, becoming so deep and prolonged, लंबे समय तक चलेंगी, ठीक है। क्यों? क्योंकि बैंकिंग सिस्टम कोलैप्स कर गया। और क्यों? क्योंकि लोग यहाँ पे क्या करते हैं, अफवाह फैला देते हैं, जिसका भी जो जिक्र था उन्होंने अपनी स्टडी में किया हुआ था। चलिए उसके बाद आगे वो कहते हैं, when the banks collapsed, valuable information about the borrowers was lost and could not recreated quickly. जो बहुमूल्य जानकारी है ना आपके बोरोवर्स की, इन्वेस्टर्स की, ठीक है, वो कहीं मिस हो जाती है या फिर दोबारा रिट्रीव आप उसको नहीं कर सकते, दोबारा उसको आप लोग, ठीक है, उसको क्या कर सकते हैं, रिक्रिएट नहीं कर सकते डाटा को एक बार अगर चला गया तो। बैंक ही कोलैप्स कर गया तो डाटा कहाँ से लेके आओगे, ठीक। तो ये भी माना इन्होंने। फिर कहते हैं society's ability to channel saving to produce productive investment. अब सेविंग को अपने इन्वेस्टमेंट में बदलना है, उसके लिए बैंकिंग एक अच्छा काम करता है, आपसे पैसा लेता है और जो इन्वेस्टर है, जो इन्वेस्टर उनको लोन पे दे देता है, ठीक। सो वो क्या होगा, डिमिनिश हो जाएगा, ठीक है। वो अब क्या हो जाएगा, गंभीर रूप से उसमें कमी आ जाएगी, क्योंकि हम लोग जो सेविंग कर रहे हैं उसका इन्वेस्ट नहीं हो पाएगा। बैंक दो चीजों से काम करता है, एक बात ये ध्यान रखना, अभी ये भी चीज पकड़ के चलना क्योंकि ये चीज उन्होंने बहुत फोकस किया आगे। बैंक दो चीज काम, दो काम करता है, एक डिपॉजिट को एक्सेप्ट करता है, मतलब हमारा डिपॉजिट अपने पास रखता है, और साथ साथ, ठीक है, जो लोन प्रोवाइड करता है जिनको लोन चाहिए, ठीक है, ये दो काम करता है बैंक। आगे यही टॉपिक काम आएगा। चलिए उसके बाद देखते हैं कि एरिया ऑफ रिसर्च क्या था इनका, जो अनुसंधान का क्षेत्र था ना, या शोध का जो या जो शोध अनुसंधान रिसर्च जो भी कह लो, जो एरिया था वो देखते हैं क्या है। सो, Modern banking research clarifies why we have banks. अब जो मॉडर्न रिसर्च है, सबसे पहले तो क्वेश्चन ये आता है कि हमारे पास बैंक क्यों है and how to make them less vulnerable in crisis. जब क्राइसिस होते हैं ना, जब संकट आते हैं, तो संकट के दौरान वल्नरेबल जो वो क्या है यहाँ पे संवेदनशील है, मतलब असहाय हो जाते हैं ना बैंक, क्यों कुछ कर ही नहीं पाते बैंक, कि जो वल्नरेबिलिटी है वो कम हो, ठीक। And how bank collapse deforms financial crisis, कैसे बैंक रन से, ठीक है, जैसे क्या होता है बैंक कोलैप्स होता है, बैंक रन होता है, तो क्या होता है यहाँ पे फाइनेंशियल क्राइसिस डीप और प्रोलॉन्ग्ड हो जाते हैं काफी लंबे समय तक, उससे कैसे बचा जा सके, ठीक है, ये मेन एरिया था। Next, the foundation of this research were led by, तो तीन इकोनॉमिस्ट जुड़े हुए थे, ठीक है। मेन यहाँ पे नाम आता है बेन बर्नानके, फिर उसके बाद डगलस डायमंड और फिलिप डाइबिक, ठीक है, ये तीन नाम मेन है। और इन्होंने स्टडी कब की थी, इन्होंने नाइनटीज एटीज की स्टडी की थी, और नाइनटीन एटीज में भी इन्होंने मेन जो बेस माना था, डिप्रेशन माना था, great depression of the world, ठीक है, 1929 के डिप्रेशन को। फिर उसके बाद ये आगे बोलते हैं, their analysis, their analysis have been of great practical importance. अब जो इन्होंने स्टडी की ना, उसका ग्रेट प्रैक्टिकल इंपॉर्टेंस तो था regulating financial markets and dealing with financial crisis. जो इन्होंने स्टडी की थी उसको प्रैक्टिकल इंप्लीमेंट किया, तो जो फाइनेंशियल मार्केट था, ठीक है, उसमें जो रेगुलेशन था या फिर जो मार्केट का मैकेनिज्म था वो इंप्रूव्ड हो गया, ठीक। चलिए कैसे हो गया, अब आगे हमें पता लगेगा कि कैसे मार्केट इंप्रूव हो गया और क्या क्या इनकी सजेशन थे। तो for the economy to function saving must be channelled to investment. अब इन्होंने फिर माना कि सेविंग बहुत जरूरी है इन्वेस्टमेंट के लिए, ठीक है, पहले भी इन्होंने ये बात डिस्कस की। फिर ये बोलते हैं however other is conflict, there is other conflict. जैसे दो कंफ्लिक्ट हैं यहाँ पे, एक savers want to instant access to their money in case of unexpected outlays. मतलब कि ये बोलते हैं जो हम लोग हैं ना, हम लोग बायर्स या फिर हम लोग जो होम, जो मान लो एक हाउस होल्ड है, हम लोग अपना पैसा बैंक में रखते हैं, तो हमें जब आप एक जरूरी चाहिए पैसा, ठीक है, चाहे हमारी एजुकेशन के चाहिए, शादी ब्याह के लिए चाहिए या कोई अदर नीड्स है, हम क्विकली एक्सेस होना चाहिए, अभी गए बैंक से अपना पैसा ले आए क्योंकि हमें उसका बहुत जरूरी है। तो बायर को वो फैसिलिटी होनी चाहिए, ठीक, बायर्स को वो फैसिलिटी होनी चाहिए कि उसके अपने पैसे तक तत्काल, ठीक है, पहुँच होनी चाहिए। पहली बात तो ये करी किसके पॉइंट ऑफ व्यू से, डिपॉजिटर पॉइंट ऑफ व्यू से। फिर दूसरी बात करी, वाइल बिजनेस, बिजनेसमैन क्या ले, लोन लेते हैं बैंक से, businessman and home owners need to know they will not be forced to repay their loans prematurity. अब बिफोर प्री मैच्योरिटी या प्री मैच्योरिटी, तो जो भी बिजनेस फर्म्स हैं या फिर होम ओनर्स हैं उनको भी, ठीक है, ये इंश्योर होना चाहिए यहाँ पे कि उनका जो पैसा है, ठीक है, या तो उनका जो पैसा है, ऐसा नहीं है कि जो आपने लोन लिया तो मैच्योरिटी से पहले ही आपको पे बैक करना है, ठीक है, तो ये बात भी उनके माइंड में, तो दोनों के फायदे की बात की गई है।
बायर्स की क्विक, मतलब जो हाउस होल्ड है उसकी क्विक एक्सेस हो बैंक तक, और जिन्होंने लोन लिया है उन पर कोई प्री मैच्योर से लेके जब तक लोन प्री मैच्योर नहीं होता, मैच्योर नहीं होता उससे पहले देने की जरूरत नहीं है, ठीक। इसमें ये बात कही गई है ताकि क्या ध्यान दोनों को ही फायदा हो, और दोनों को ही फायदा होगा तो बैंकिंग सिस्टम एक ऐसा बनेगा जिसमें एक पॉजिटिव एनवायरनमेंट क्रिएट होगा। चलिए next one, now solution of the problem. अब जो प्रॉब्लम थी उसका कुछ सोल्यूशन भी होगा, तो सोल्यूशन इन तीनों इकोनॉमिस्ट ने क्या दिया वो, तो in their theory Diamond, Dybvig and shows how bank offer an optimum solution of this problem. एक जो इष्टतम समाधान था वो कैसे निकल के आ सकता है वो इन्होंने फाइंड आउट करके दिया सोल्यूशन, ठीक है। वो क्या था, by acting as intermediaries that accept deposit from many savers. जो सेविंग कर रहे हैं ना, हमारे जो हाउस होल्ड है, हम लोग, हम लोग बैंक में पैसा सेव करते हैं, तो एक सबसे पहले जो हमने पहले भी डिस्कस किया था, बैंक क्या करता है, एक्सेप्ट डिपॉजिट एक्सेप्ट करता है, and banks can allow deposits to access their money when they wish. जब भी ग्राहक को या फिर जब भी कस्टमर को पैसा चाहिए या फिर हाउस होल्ड को पैसा चाहिए, तब उनको वहाँ पे एक्सेस इजीली मिलना चाहिए और उनका पैसा वापस मिल भी जाना चाहिए। While also offering long term loans to borrowers. और बोरोवर्स अगर कोई लोन मांग रहा है लॉन्ग टर्म के लिए तो उसको इजीली मिल भी जाना चाहिए। तो ये इन्होंने एक अपना सोल्यूशन दिया ताकि बैंकिंग सिस्टम क्या बने, एक जो फ्रेंडली इन्वायरमेंट है वो डेवलप हो सके, मतलब एक बिजनेस इन्वायरमेंट या फिर एक ऐसा इन्वायरमेंट जहाँ पे इकोनॉमिक एक्टिविटी इजीली हो सके, उस टाइप का इन्वायरमेंट बने। चलिए next, however their analysis also showed how the combination of these two activities, अब दोनों ही एक्टिविटीज से, ठीक है, मतलब डिपॉजिट को एक्सेप्ट करना और लोन्स को प्रोवाइड करना, ठीक है, इनसे कैसे बैंक इमीडिएट कोलैप्स से बच सकता है, ठीक है। अगर अब इन दोनों से रिलेटेड अगर रूमर्स फैलेंगी तो बैंक कोलैप्स होगा ही होगा, तो कैसे उससे बचना है आगे इन्होंने अपने सोल्यूशन दिए। तो if large number of savers simultaneously run to the banks, अब क्या होगा, अगर रूमर फैल गई कि बैंक में पैसा नहीं है, बैंक करप्ट होने वाला है या फिर बैंक भागने वाला है या बैंक बंद होने वाला है, तो लोग अपना पैसा सब निकाल लेंगे, है ना, तो बैंक रन वाली प्रॉब्लम आ जाएगी। So run to the banks to withdraw their money, तो लोग बैंक के पास जाएँगे अपना सब पैसा निकालने के लिए। And the rumour may become self fulfilling prophecy. तो जो रूमर है अब क्या है, पहले क्या थी, रूमर थी, अफवाह थी, अब वही अफ-, अफवाह जो थी एक्चुअल में भविष्यवाणी बिल्कुल सच हो जाएगी जो पहले हुई थी। पहले क्या हुई थी कि भाई ऐसा ऐसा होने वाला है, अब वो चीज बिल्कुल एक्ट में बदल रहा है, एक्शन में बदल रहा है। क्यों? क्योंकि लोग साइमल्टेनियस जाएँगे बैंक में, अपना पैसा निकालना शुरू करेंगे और बैंक क्या होगा, कोलैप्स करना शुरू कर जाएगा। तो जैसी बातें हो रही थी वैसा एक्चुअल में होना शुरू कर देगा। Now A bank run occurs and the bank collapse ठीक है, बाद में क्या होगा? बैंक कोलैप्स हो जाएगा, गिर जाएगा, बंद हो जाएगा। And these dangerous dynamics can be prevented through अब उन्होंने क्या सोल्यूशन दिया? ये जो डायनेमिक सिचुएशन है ना, ये बैंक वाली या फिर जो बैंक रन वाली, ठीक है बैंक कोलैप्स वाली, ये बच सकती है जब यहाँ पे गवर्नमेंट का, ये बात इंपॉर्टेंट है बहुत एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ़ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है government providing deposit insurance and acting as lender of last resort to the banks ठीक? तो गवर्नमेंट को यहाँ मेन रोल प्ले करना है कि एक गवर्नमेंट डिपॉजिट इंश्योरेंस स्कीम ठीक है? डिपॉजिट इंश्योरेंस स्कीम ठीक है? एक लॉन्च करें। अब इसमें इसमें क्या होगा कि जो भी आपने डिपॉजिट किया उसका इंश्योर्ड है इंश्योर्ड है वो। अगर आपका, अगर बैंक करप्ट भी हो जाता है या फिर बैंक ठीक है बैंक बंद भी हो जाता है तो गवर्नमेंट ने उसका इंश्योरेंस करा के दिया हुआ है, आपको उतना सम अमाउंट मिल जाएगा, ठीक है? तो तो यहाँ पे श्योरिटी होगी। तो इन तीनों इकोनॉमिस्ट ये बोल रहे हैं कि यहाँ पे ये श्योरिटी होनी चाहिए, ठीक है? जिससे क्या हो बैंक रन या फिर बैंक कोलैप्स वाली सिचुएशन ना आए, ठीक है? तो दोनों का ही ट्रस्ट बना रहेगा, जो हाउस होल्ड है उसका भी और जो बिज़नेस फॉर्म है उसका भी। चलिए, उसके बाद डायमंड और भी चीज़ बोलते हैं, वो कहते हैं कि जो बैंक्स का एक सोशली एक और इंपॉर्टेंट रोल है, वो क्या है? जो बैंक है वो इंटरमीडिएटर का काम करता है सेवर्स और बोरोवर्स के बीच में। किसका काम करता है? मध्यस्थ मतलब एक बिचौले का काम करता है उधार देने वाले को और बैंक जो पैसा डिपॉजिट करता है उसके बीच में। Now banks are better suited to accessing borrowers अब यहाँ पे बोरोवर्स की जो क्रेडिटेबिलिटी है ना, ये वाली क्रेडिट वर्दीनेस है मतलब जो भी वो क्रेडिट ले रहे हैं बैंक को पता है कि जो बैंक पैसा दे रहा है कि वो प्रोडक्टिव है कि नहीं। And ensuring that loans are used for good investment जो लोन दिया जा रहा है कि उसका उपयोग अच्छे निवेश के लिए हो रहा है या नहीं, बैंक ये बात को जानता है, क्योंकि बैंक के पास रिकॉर्ड है, ठीक है बोरोवर्स का भी और डिपॉजिटर्स का भी तो बैंक के पास रिकॉर्ड है तो बैंक इजिली एक्सेस कर सकता है, ठीक है तो ये भी एक मेन फ़ंक्शन है बैंक का। चलिए तो अगर इन शॉर्ट देखें, अगर ओवरऑल समेशन करें इस स्टडी का, यही बेस मेन स्टडी यही थी, एक बार फिर भी हम लोग शॉर्ट में इसको समअप कर लेते हैं, ठीक है। तो कंट्रीब्यूशन तीनों का क्या था? बेन एस बर्नानके का जो पूरी स्टडी थी वो थी आपकी, ठीक है, मेन ग्रेट डिप्रेशन 1930s का उसको एनालिसिस किया था उन्होंने, उसका विश्लेषण किया था 1930s के जो ग्रेट डिप्रेशन था। उसके बाद through statistical analysis Bernanke demonstrate how failing banks played decisive role in the global depression of the 1930s। कैसे जो बैंक फेलियर हुआ था उससे ग्रेट डिप्रेशन, ठीक है, वर्ल्ड वाइड फैल गया था। हालाँकि केन्स ने क्या माना, एग्रीगेट डिमांड का कम होना, इफेक्टिव डिमांड कम होना, लेकिन इन्होंने माना कि बैंक की वजह से, ठीक है, जो बैंक कोलैप्स है उसकी वजह से ग्रेट डिप्रेशन आया।
ठीक, next, and he showed how the bank runs were decisive factor in the crisis becoming deep and prolonged. कैसे ये जो क्राइसिस थे उससे इकोनॉमी क्या हुई, डीप, काफी आगे तक जो रिसेशन रहा वो रहा। It also help in understanding the importance of well functioning bank regulations. तो इससे हमें बैंक रेगुलेशन का जो है उसके बारे में पता लगा कि कितने एफिशिएंटली वर्क किया या नहीं। ठीक, तो Bernanke was the head of the central bank of USA, जो फेडरल रिजर्व है ना उसका हेड भी थे। और 2008 में जो ग्रेट यहाँ पे अगेन इकोनॉमिक जो इकोनॉमिक क्राइसिस थे या फाइनेंशियल क्राइसिस थे उस समय में ये क्या थे, हेड थे सेंट्रल बैंक मतलब फेडरल रिजर्व बैंक के। तो इन्होंने क्या किया, नॉलेज को अपनी इंप्लीमेंट किया, जो अपनी रिसर्च पॉलिसी थी, ठीक है, उसको रियल में इंप्लीमेंट किया, ठीक है, और जो बिल्कुल ठीक तरीके से काम भी कर गई, और उसी पर्पस, उसी काम के लिए इनको, ठीक है, नोबेल मिला। चलिए फिर उसके बाद Douglas W Diamond and Philip H Philip H Dybvig. अब इनका क्या काम था मेन, इन्होंने मेनली जो वर्क किया कि जो बैंक सिस्टम कॉलेप्स कर रहे हैं उनमें गवर्नमेंट का क्या रोल हो सकता है, ये बेसिकली इन्होंने, इन्होंने मेन फैक्टर को, ठीक है, इंट्रोड्यूस किया। तो ये वाला यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट है ना ये वाला है। So when depositors know that the state has guaranteed their money, जब स्टेट गारंटी देगा कि उनका इंश्योर्ड है, जो भी जमा कर रहे हैं ना वो डिपॉजिट इंश्योर्ड है उनका, तो लोग डिपॉजिट करेंगे, ठीक है, आपको कोई डर नहीं है। अगर बैंक फेल भी हो जाता है या फिर फाइनेंशियल क्राइसिस भी आ जाते हैं, गवर्नमेंट उनको उतना अमाउंट देगी ही देगी, ठीक है, जितना उनका अमाउंट बनता है। तो इन्होंने ये वाली बात मेन कही, बाकी ठीक है, बाकी वही बात है जो हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। ठीक, तो और भी कुछ फैक्ट देख लीजिए। और जो 2022 का था वो यहीं तक है, और यही पॉइंट्स थोड़ा सा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। अब फिर वही बात है, 1968 में स्वेरिजेस रिक्स बैंक ने स्टार्ट किया था, ठीक है, इससे पहले ECONOMICS के फील्ड में ये नहीं दिया जाता था, अदर फील्ड में मिलते थे, जैसे आपका, अ, पीस हो गया, लिटरेचर हो गया, ठीक है, इन, अ, फील्ड में, ठीक है, फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया। सो मैथ्स में अभी तक नहीं मिलता, और ECONOMICS में 1968 से शुरू हुआ है, ठीक, नाइनटीन, अ, 1895 जब शुरू हुआ था नोबेल तब ECONOMICS नहीं था, ठीक है। फर्स्ट विनर कौन थे 1969 में, और उसके बाद 1969 में कौन थे, रैगनर एंटन केटिल फ्रिश, ठीक है, और जैन टिनबर्जन। हालाँकि जैन टिनबर्जन का नाम आपने काफी बार सुना होगा, ठीक। एक यंगेस्ट लॉरिएट जो है वो है आपकी एस्थर डफ्लो, सिर्फ 46 ईयर, ठीक, जो 2019 में विनर बने थे। चलिए उसके बाद नेक्स्ट जो और भी डिटेल लिस्ट है इसको भी आप देख लीजिएगा, इसको आपको ये फाइल जो है ना मिल जाएगी अवेलेबल, ठीक, टेलीग्राम ग्रुप में, वहाँ से आप लोग इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक। तो ये वाला जो है ये लास्ट 2009, 2021 का है, तो हालाँकि यहाँ से क्वेश्चन नहीं आएगा, फिर भी देख लीजिएगा, क्या पता क्वेश्चन आ जाए। सिर्फ तीन इकोनॉमिस्ट के नेम और उनका जो रिसर्च टॉपिक था ना वो ये आ जाता है।
चलिए, तो आज का जो टॉपिक था मेन मेन बेसिकली यही आता है कि उनका टॉपिक क्या था और उनके टॉपिक के बाद उन्होंने क्या सोल्यूशन प्रोवाइड किए और रिसर्च किस किस फील्ड से वो रिलेटेड है, ठीक है, ज्यादा यहाँ से कुछ नहीं आता। चलिए आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, तब तक के लिए बने रहिए Chanakya Group of Economics के साथ। Thank you so much.